Brought to you by American Pistachios.
आज 29 जून को Congress के पूर्व अध्यक्ष Rahul Gandhi दो महीने से हिंसा की आग में झुलस रहे Manipur के दौरे पर पहुंचे। पहले से तय कार्यक्रम के मुताबिक राहुल को दो दिन के लिए दौरा करना है पूरे सूबे का। पहले दिन Churachandpur उन्हें जाना था, airport से निकले मगर पहुंच नहीं पाए। क्यों? airport पर भरसक हंगामा हुआ, हंगामे की लपटें दिल्ली तक आ गई, दिल्ली में भी बयानों की लड़ी लग गई। Congress का दावा क्या है? Manipur की जनता राहुल से मिलना चाहती है। बीजेपी का दावा यह है कि जनता मिलना नहीं चाहती है, राज्य की स्थिति बेहतर हो रही है, जो लोग हैं वो गो बैक के नारे लगा रहे हैं और राहुल वहां जाकर के गैर जिम्मेदार तरीके से बर्ताव कर रहे हैं। इस बीच पुलिस ने Rahul Gandhi पर जान के खतरे की आशंका जता दी। पुलिस कह रही है कि खतरा है, भाजपा कह रही है कि स्थिति काबू में आ रही है, लोग नहीं मिलना चाहते हैं। राजनीतिक रस्साकशी के बीच Manipur में फिर धार्मिक स्थल और घर फूंकने की खबरें आ ही रही हैं। आज सुबह ही एक व्यक्ति की मौत की खबर भी है। इसके अलावा अपीलें हैं अलग-अलग समूहों की और इस पर सरकारें क्या कर रही हैं यही बताएंगे आज की बड़ी खबर में। नमस्ते, मेरा नाम है निखिल और आप देख रहे हैं The Lallantop Show. आज सुबह Rahul Gandhi राजधानी Imphal पहुंचे। Imphal airport से जाना था उनको Churachandpur. ये वही जिला है जहां से हिंसा भड़की और पूरे राज्य में फैल गई। राहुल का काफिला बाय रोड Churachandpur के लिए रवाना तो हुआ लेकिन पहुंच नहीं पाया, बीच में ही रोक लिया गया। Imphal से करीब 20 किलोमीटर आगे Bishnupur जिला पड़ता है। यहाँ के स्थानीय प्रशासन ने Rahul Gandhi को आगे जाने से रोका, कहा कि आगे हालात ठीक नहीं हैं। राहुल की सुरक्षा प्रशासन की प्राथमिकता है, ऐसे में आगे जाने नहीं दिया जा सकता। Bishnupur के एसपी एच बलराम सिंह ने कहा कि सड़क मार्ग से जाने पर Rahul Gandhi के काफिले पर ग्रेनेड अटैक का खतरा है, इसलिए उन्हें रोका जा रहा है। सुनिए Bishnupur के एसपी और क्या जानकारी दे रहे हैं।
Just a few days back. And seeing the situation, ground situation, we have simply stopped the VIP from proceeding further. Rather take action. Rather take, rather take, rather go to Churachandpur, the destination by helicopter. That's it. Simple as that. If our suggestion, if our security angle taken into taken into consideration and on the ground report given to the police headquarter and police headquarter uh, accordingly give, give, giving the advice to take uh, to the VIPs to take by uh, to go to Churachandpur by helicopter. If this is not taken, somehow rush or come up to here and we stop here. If this is taken, otherwise it's not our problem. Thank you. It, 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 it is it, it, it was improving, but the, when valley people started uh, going towards the foothills, fire also out of apprehension or whatever the reason, fire started coming from the hills. This has been the scenario in the last one, two days. And possibility of blasting the grenades along the highway which a VIP is going to move today.
Eh, chances cannot be ruled out. Chances are high because miscreants on both sides want to take, want to highlight whatever grievances they have by attacking the VIP, especially when Rahulji has like figure, Rahulji like figure from the Delhi has come down here along with the local MLAs. We are simply trying to, uh, s-, provide security, safety by not allowing or crossing this point. That's it. Thank you.
प्रशासन ने रोका तो Congress कार्यकर्ताओं ने नारेबाजी की, कुछ बैरिकेड्स भी तोड़े गए। कार्यकर्ताओं को नियंत्रित करने के लिए पुलिस ने वाटर कैनन का भी इस्तेमाल किया। मौके पर और क्या-क्या हुआ ये जानकारी दे रही हैं मौके पर मौजूद पत्रकार।
We are at Bishnupur और हमारे पीछे आप देखिए बैरिकेड को तोड़ते हुए यहाँ पे तमाम महिलाएं अब, अ, जो है और पुलिस ने अंदाजा लगा सकते हैं कि यहाँ पे जो है tear gas छोड़ने से पूरी महिलाएं इधर उधर तितर बितर हो गई है। और यहाँ देखिए पूरी अफरा तफरी का माहौल है, tear gas छोड़ी जा रही है जिसके चलते तमाम भीड़ को तितर बितर होना पड़ा है। यहाँ पे पुलिस बैरिकेड को महिलाओं ने गिरा दिया था, उसके बाद पुलिस ने tear gas का इस्तेमाल किया है। Rahul Gandhi की गाड़ी वो वहाँ पे खड़ी हुई है, आप देखिए कि पूरा काफिला यहीं पे और पुलिस यहाँ tear gas का इस्तेमाल कर रही है। इस तरीके से कुल में जो स्थिति है वो आप देख रहे हैं, 20 किलोमीटर दूर Imphal से महिलाएं काफी यहाँ पे नाराज है।
काफी देर तक मान मनोबल की कोशिश चलती रही। इधर दिल्ली में Congress और बीजेपी दोनों पार्टियों की ओर से बयानबाजी भी शुरू हुई। Rahul Gandhi को सड़क मार्ग से Churachandpur जाने से रोका गया तो बयान आने शुरू हुए। इंडिजिनस ट्राइबल लीडर्स फोरम ITLF ने प्रशासन के दावों को खारिज कर दिया। ITLF Manipur में आदिवासी विरोध का नेतृत्व कर रहा है। संगठन ने कहा कि Rahul Gandhi को रोकने के पीछे n biren singh सरकार ने जो वजह बताई है वो बेबुनियाद है। लोग Rahul Gandhi से मिलने के लिए इंतजार कर रहे हैं। वैसे Rahul Gandhi जिस दिशा में जा रहे थे वो ट्राइबल एरियाज ही हैं, वहीं के प्रतिनिधि होने का दावा कर रहे हैं इस संगठन के लोग। इसी तरह का बयान Congress की तरफ से भी आया। Manipur Congress अध्यक्ष ने कहा कि Rahul Gandhi को रोकने के आदेश मुख्यमंत्री बीरेन सिंह ने दिए। Congress महासचिव के सी वेणुगोपाल ने प्रशासन के दावों पर सवाल उठाए, कहा कि वहां सड़क के दोनों ओर Rahul Gandhi से मिलने और उनके स्वागत के लिए लोग खड़े हैं, हम ये नहीं समझ पा रहे हैं कि उन्हें रोका क्यों जा रहा है। Congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे समेत पार्टी के अन्य नेताओं ने भी Rahul Gandhi के काफिले को रोके जाने पर राज्य की और केंद्र की सरकारों पर निशाना साधा। पार्टी प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि प्रधानमंत्री खुद तो Manipur नहीं जा रहे, अगर Rahul Gandhi जा रहे हैं तो उनको रोकने में कोई कसर भी नहीं छोड़ रहे। आप सुन लीजिए।
आज दो महीने हो गए Manipur में प्रधानमंत्री के मुंह से हिंसा की भर्त्सना और शांति की अपील नहीं निकली। यह भी सच है कि अमित शाह वहां दौरे पर गए और जब वो वापस आए तो हिंसा और बढ़ी और लोगों की मौतें हुई। तो क्या प्लान क्या है?
एक ऑल पार्टी मीटिंग बुलाई जाती है जिसमें प्रधानमंत्री ही नहीं है। उस मीटिंग में जो एकमात्र रिप्रेजेंटेटिव Manipur के हमारे पूर्व मुख्यमंत्री थे, उनको कुल गिनकर तीन मिनट बोलने दिया जाता है। आपका प्लान क्या है Manipur में शांति बहाल करने के लिए? मीडिया को मैनेज करके आप Manipur की आग और हिंसा को शांत नहीं कर सकते हैं। Manipur के लोगों से बात कीजिए, उनका विश्वास जीतिए और जो ये कोशिश कर रहा है उस कोशिश को और आगे बढ़ाइए। और मैं ये इसलिए कहना चाहती हूं क्योंकि Congress हर बार जब इस देश पर संकट आया है, जब इस देश पर दिक्कतें आई हैं तो खड़ी हुई है। चाहे वो महात्मा Gandhi हो जो नोआखली पहुंच गए थे अपनी जान की बाजी लगाकर और हिंसा को शांत करके अमन चैन बहाल कर कर ही उन्होंने बात मानी थी, या चाहे वो नेहरू हो जिन्होंने यही दिल्ली में समस्या हुई और वो खुद मैदान में उतर गए, या इंदिरा जी हो जो बेलछी खुद पहुंच गए, और या आज राहुल जी हो जो खुद पहुंच गए हैं और चाहते हैं कि यह हिंसा रुक जाए, क्योंकि हिंसा की लेश मात्र एक सभ्य समाज में जगह नहीं है। लेकिन उनको रोका जा रहा है। रोकना हिंसा को है, बचाना लोगों को है, रोका Rahul Gandhi को जा रहा है। और यह पहला वाक्य नहीं है। जब हाथरस जा रहे थे तब आपने रोका था, जब लखीमपुर जा रहे थे तब आपने रोका था। हर बार अगर Rahul Gandhi जी लोगों के साथ खड़े होने के लिए जाते हैं तो आप रोकते हैं, लेकिन इतिहास भी साक्षी है कि वो जहां जाने के लिए निकलते हैं अंततोगत्वा वहां पहुंचते जरूर हैं।
दूसरी तरफ बीजेपी प्रवक्ता और सूबे के प्रभारी संबित पात्रा ने कहा कि Rahul Gandhi का कई नागरिक और छात्र संगठन विरोध कर रहे हैं। इसे ध्यान में रखते हुए प्रशासन ने सड़क की बजाय helicopter से जाने का अनुरोध किया है। helicopter का टिकट सिर्फ पच्चीस सौ रुपये है।
एक स्थान है Bishnupur. Bishnupur में जब वहां बहुत ज्यादा प्रोटेस्ट हुआ राहुल जी के खिलाफ तो वहां रोकना पड़ा और राहुल जी खुद वहां से अब यू टर्न लेके वापस आ रहे हैं। यही अगर राहुल जी सुबह करते, एडमिनिस्ट्रेशन की बात मानते, helicopter से Churachandpur जाते, तो आज Manipur, आज जो tear gas चले हैं, आज जो स्थिति थोड़ा तनावपूर्ण Imphal में बना है, ये Manipur में नहीं होता। June 13 से, 13 June से अब तक शांति थी, किसी प्रकार की कोई बड़ी घटना, दुर्घटना और किसी की जान नहीं गई थी। और मुझे दुख के साथ कहना पड़ रहा है, आज सुबह एक व्यक्ति के जान के जाने की खबर है, दुखद खबर है, और हाथ जोड़ के कहना चाहते हैं, the situation is coming under control, let's not fight for petty political gains.
जब सिचुएशन कंट्रोल की तरफ बढ़ रहा है, अब आगजनी नहीं है, अब गोली नहीं चल रही है, लोग एक दूसरे को नहीं मार रहे हैं, वैसे में राजनीति के माध्यम से अगर माहौल को बिगाड़ने की कोशिश की जाती है तो ये उचित नहीं है।
Bishnupur में कई घंटे तक फंसे रहने के बाद Rahul Gandhi वापस Imphal लौट आए और helicopter से Churachandpur के लिए रवाना हुए। उनके साथ पुलिस और प्रशासन के अधिकारी भी Churachandpur के लिए निकले। Churachandpur में Rahul Gandhi राहत और शरणार्थी शिविर में पहुंचे, लोगों से मिले। साथ ही कैंप में बच्चों के साथ खाना खाते Rahul Gandhi की तस्वीरें भी आई। कैंप्स में पहुंच के Rahul Gandhi ने ट्वीट किया कि वो यहाँ Manipur के लोगों से मिलने आए हैं, लोगों ने उनका स्वागत भी किया है। ये बड़ी दुर्भाग्यपूर्ण बात है कि सरकार ने उन्हें वहाँ जाने से रोका। राहुल अब आगे Churachandpur जाएंगे, वहाँ की सिविल सोसाइटीज़ के जो प्रतिनिधि हैं उनसे मिलेंगे। आगे जो भी अपडेट होगा वो The Lallantop आपको देता रहेगा। ये तो राहुल के दौरे का अपडेट था। पूरी राजनीति और बयानबाजी भी आपने सुन ली, मगर उस राज्य में हो क्या रहा है जहां Rahul Gandhi दौरे पर गए थे, अब इस पे आते हैं। इंडिया टुडे नॉर्थ ईस्ट की रिपोर्ट के मुताबिक आज यानी 29 जून की सुबह अज्ञात हमलावरों ने कांगपोकपी जिले के हराओथेल गांव में गोलियां चलाई। एक व्यक्ति की मौत हुई और दो गंभीर रूप से घायल हो गए। रिपोर्ट के मुताबिक अत्याधुनिक हथियारों से लैस हमलावरों ने कांगपोकपी जिले के तंगनाउम और एल मुनलाई गांव पर भी हमला किया। घटनास्थल की ओर बढ़ रहे सुरक्षा बलों ने जानकारी दी कि गोलीबारी के बाद इलाके में भीड़ जमा हो गई। हालांकि सेना ने हालात काबू में कर लिए। भीड़ को नियंत्रित करने के लिए सुरक्षा बलों की अतिरिक्त टुकड़ियां भी भेजनी पड़ी थीं। हमने 26 जून के Lallantop Show में राज्य के तब के हालात आपको बताए थे। Manipur के सीएम बीरेन सिंह राज्य की स्थिति पर मशवरा करने के लिए देश के गृह मंत्री अमित शाह से मिलने आए थे दिल्ली। शो का आपको लिंक कहाँ मिलेगा आप जानते हैं, डिस्क्रिप्शन में। उस मुलाकात के बाद से राज्य का हाल क्या है ये आपको कुछ पॉइंट्स में बता देते हैं। 27 जून की रात अज्ञात भीड़ ने हिंगांग इलाके में एक गिरजाघर में पहले लूटपाट की, फिर उसे जला दिया। स्थानीय सूत्रों ने इंडिया टुडे को बताया कि हिगांग के लाम लोंगेई गांव में कुकी जोमी का घर भी फूका गया। ये समुदाय के लोग हैं, उनके घर। हिंगांग सीएम बीरेन सिंह का विधानसभा क्षेत्र है। सूचना मिलने पर पुलिस और दमकल की गाड़ियां मौके पर पहुंची और 3 घंटे जलने के बाद आग को बुझाया जा सका। गनीमत से इस हादसे में स्पेसिफिक किसी की मौत या भीड़ इकट्ठा होने की खबर नहीं है। 7 पूर्वोत्तर राज्यों के 8 छात्र संगठनों की एक अम्ब्रेला बॉडी है, नॉर्थ ईस्ट स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन नीसो। 28 जून को सूबे की अराजकता में जान गंवाने वालों के लिए संवेदना व्यक्त करने के लिए नीसो ने पश्चिम Imphal के कांगला में कैंडल मार्च निकाला। मौके पर स्टूडेंट बॉडी के सलाहकार सिनम प्रकाश ने मीडिया से कहा कि संघर्ष में 120 से ज़्यादा लोगों की जान चली गई है और 50,000 से ज़्यादा विस्थापित हैं। समाज का हर वर्ग पीड़ित है, सिर्फ Manipur ही नहीं बल्कि पूर्वोत्तर के दूसरे राज्य भी इस अराजकता का खामियाजा भोग रहे हैं। और उन्होंने आगे जोड़ा कि नीसो को बहुत दुख है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हिंसा और मरने वालों के लिए एक भी शब्द अब तक नहीं कहा सार्वजनिक रूप से। प्रधानमंत्री को हालात पर कुछ बोलना चाहिए, नहीं तो हम मानेंगे कि इस हिंसा के पीछे छिपा हुआ कोई एजेंडा है। नीसो की अपील है कि प्रधानमंत्री मोदी कुछ कहें।
इसके अलावा पड़ोसी राज्य मिजोरम ने भी अपील की है कि केंद्र सरकार उनकी आर्थिक मदद करे उन विस्थापित लोगों को मैनेज करने के लिए जो Manipur से विस्थापित होकर आए हैं जान बचाकर। दरअसल हिंसा भड़कने के बाद से ही हजारों लोगों को मजबूरन असम और मिजोरम जाना पड़ा। इंडियन एक्सप्रेस की सुकृता बरुआ की रिपोर्ट के मुताबिक मिजोरम में अब तक 12,000 मणिपुरी लोग आए हैं। 12,000 आपको नॉर्थ इंडिया के हिसाब से छोटा आंकड़ा लग सकता है, नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स के लिए ये बहुत बड़ा नंबर है। मिजोरम के गृह आयुक्त एच लालेंग माविया ने एक्सप्रेस को बताया कि अभी तक उन्हें एक भी पैसा नहीं मिला। वे चर्च, स्वैच्छिक संगठनों और लोगों को के योगदान से राहत मुहैया करा रहे हैं, लेकिन अगर केंद्र सरकार तुरंत हस्तक्षेप न करे तो अगले दो हफ्तों में उनके पास संसाधन खत्म हो जाएंगे। बीते महीने मई में भी मिजोरम के मुख्यमंत्री जोरमथंगा ने प्रधानमंत्री को पत्र लिखा था कि विस्थापित लोगों के समर्थन के लिए कम से कम 10 करोड़ रुपए की वित्तीय सहायता सूबे को मिले। इसके अलावा एनडीए गठबंधन की सहयोगी party Manipur people's party MPP ने भी सीएम बीरेन सिंह से इंटरनेट वापस बहाल करने की फरियाद की है। हमने आपको पहले ही बताया कि 4 मई से ही सूबे में इंटरनेट बंद है। कुछ इलाकों में ढील दी गई है, लेकिन ब्लैंकेट बैन जो है पूरे सूबे में वो अभी भी लागू है। एमपीपी ने मीडिया को बताया कि Manipur में 50 दिनों से ज़्यादा समय तक इंटरनेट बंद रहने की वजह से बहुत सारे व्यवसाय ठप पड़े हैं, शिक्षा प्रणाली ठप पड़ी है। उन्होंने ये भी आरोप लगाया कि केंद्रीय सुरक्षाकर्मी उपद्रवियों का पक्ष ले रहे हैं और राज्य में जिस तरह की तैनाती है उससे ऐसा लगता है कि Manipur में अनाधिकारिक रूप से अनुच्छेद 355 लगा ही दिया गया है। फिर से बता रहे हैं, एनपीपी एनडीए गठबंधन की सहयोगी पार्टी है। करीब 2 महीने होने को हैं, सरकारें क्या कर रही हैं? भारी संख्या में सेना और पैरामिलिट्री मुस्तैद है। केंद्रीय गृह मंत्री 4 दिन का दौरा करके आ गए। अलग-अलग समुदायों, राजनीतिक दलों, सामाजिक संगठनों से बातचीत उन्होंने कर ली है। दिल्ली से अधिकारियों को Imphal भेज दिया है। दिल्ली में सर्वदलीय बैठक भी हो गई, लेकिन नतीजा अब तक सिफर है। सैन्य बलों की भारी तैनाती के अलावा बातचीत करने के प्रयास हो रहे हैं, मगर Manipur में स्थिति बहुत खराब है। Imphal में महिलाएं प्रदर्शन कर रही हैं। असम राइफल्स गो बैक के नारे लग रहे हैं। देश में देश की सेना का विरोध हो रहा है। बहुत सारे आदिवासी संगठनों ने बीरेन सिंह सरकार से डायलॉग करने से इनकार कर दिया है। कुकी संगठन कुकी इनपी Manipur ने दोहराया कि वो मुख्यमंत्री n biren singh की सरकार के साथ कोई बातचीत नहीं करना चाहते। इससे पहले indigenous tribal leaders forum ITLF ने भी मुख्यमंत्री से बात करने से इनकार कर दिया था, लेकिन भाजपा के प्रवक्ता संबित पात्रा कह रहे हैं, जो कि सूबे के प्रभारी भी हैं बाय द वे, कि कोई आगजनी नहीं हो रही, हिंसा नहीं हो रही, स्थिति काबू में आ रही है। अब क्या कहा जा सकता है? आज का Lallantop Show यहीं तक के था। आप सभी को ईद उल अज़हा और आषाढ़ी एकादशी की शुभकामनाएं। शुक्रिया, शुभ रात्रि।